नमस्कार, मेरा नाम है शिवांगी और आप देख रहे हैं A1NEWS Bihar. आज है 24 अगस्त, चलिए फटाफट जानते हैं बिहार के हर जिलों की बड़ी खबरों को। पहली खबर है सिवान से, जहां असाव थाना क्षेत्र के असाव बाजार में मंगलवार की अहले सुबह खेतों की तरफ शौच करने गई एक वृद्ध महिला की पोखरे में डूबने से मौत हो गई। इधर घटना की जानकारी के बाद परिजन आनन फानन में घटनास्थल पर पहुंचकर महिला के शव को पोखरे से बाहर निकाला। इसके बाद पूरे परिवार में कोहराम मच गया। घटना में मृतका की पहचान असाव थाना क्षेत्र के असाव बाजार निवासी बयासी वर्षीय रामकली देवी के रूप में हुई है। घटना के बारे में बताया जाता है कि रामकली देवी सुबह सवेरे शौच करने के लिए खेतों की तरफ गई हुई थी। शौच करने के बाद पोखरे में हाथ पैर धोने के लिए गई थी। इसी दौरान पैर फिसल जाने की वजह से वह पोखरे में ही गिर गई। उसके बाद डगरते हुए वह गहरी पानी इसमें चली गई और डूब गई। घटना की जानकारी लोगों को तब हुई जब चरवाहे अपनी मवेशियों को चराने के लिए पोखरे की तरफ लेकर पहुंचे। इसके बाद मौके पर हड़कंप मच गई। घटना की जानकारी जैसे जैसे हुई लोगों की भारी भीड़ पोखरे के नजदीक जुटने चली गई। इसके बाद लोगों ने महिला की शिनाख्त करना शुरू किया, जिसके बाद महिला की शिनाख्त असाव बाजार निवासी बयासी वर्षीय रामकली देवी के रूप में हुई। इधर गांव के लोगों ने इसकी जानकारी मृतका के परिजनों को दी। इधर घटना की जानकारी मिलते ही मृतक के परिवार वालों में चित्कार मच गई। वहीं इधर घटना के बाद परिवार के लोग अपनी संतुष्टि के लिए महिला को सिवान सदर अस्पताल डॉक्टरों से दिखाने को लेकर पहुंचे, जहां महिला को मृत घोषित कर दिया गया। इधर स्थानीय ग्रामीण व परिजनों ने मुआवजा की मांग की है। अगली खबर, बिहार पुलिस अवर सेवा आयोग ने एनफोर्समेंट सब इंस्पेक्टर की शारीरिक दक्षता परीक्षा में सफल अभ्यर्थियों को साक्षात्कार कॉल लेटर जारी कर दिया है। जो अभ्यर्थी प्रवर्तन एसआई इंटरव्यू में भाग लेना चाहते हो वो अपना कॉल लेटर आयोग की website B P S S C dot B I H dot N I C dot in पर जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। इससे पहले बिहार पुलिस अवर सेवा आयोग ने 30 जून 2022 को शारीरिक दक्षता परीक्षा का रिजल्ट जारी कर दिया था। BPSSC की इन्फोर्समेंट सब इंस्पेक्टर पदों के लिए शारीरिक दक्षता परीक्षा 13 मई से 16 मई 2022 के बीच आयोजित की गई थी। बिहार पुलिस अधि बिहार पुलिस अधीनस्थ सेवा आयोग ने परिवहन विभाग में प्रवर्तन अवर निरीक्षक भर्ती के लिए आयोजित हुई मुख्य परीक्षा का रिजल्ट अक्टूबर 2021 में जारी किया था। प्रारंभिक परीक्षा में सफल पैंतालीस सौ निन्यानवे अभ्यर्थियों की मुख्य परीक्षा का आयोजन 29 अगस्त 2021 को किया गया था। मुख्य परीक्षा में चौदह सौ तिरानवे अभ्यर्थी सफल हुए थे। वहीं फॉरेस्ट रेंज ऑफिसर के तिरालीस पदों पर भर्तियों के लिए यह प्रक्रिया चल रही है। अगली खबर है बिहार से, जहां बिहार की राजधानी पटना में एक सिपाही ने न सिर्फ वर्दी के गरिमा को तार तार किया बल्कि अपराधी बन गया। खुद को अधिकारी बताकर उसने एक दिव्यांग दुकानदार को हिरासत में लेने के बहाने अगवा कर लिया। यह वाकया गर्दनी बाग थाने इलाके के चितकोहरा बाजार का है। एक आम आदमी की जागरूकता से वह पकड़ा गया, तब मामले का खुलासा हुआ। पुलिस ने आरोपी सिपाही को गिरफ्तार कर लिया है। सिपाही का नाम चिंटू कुमार है। कैमूर पुलिस लाइन में तैनात सिपाही चिंटू कुमार ने रविवार की शाम को पहले एक पान दुकानदार पर गांजा बेचने का आरोप लगाया, फिर उसके गले से 1540 रुपए निकाल लिए। उसके दुकानदार से खुद को पहले आयकर का अधिकारी बताया, फिर आयकर का सिपाही भी बताया। इधर जब पान दुकानदार दिव्यांग सुरेश यादव ने सिपाही को रुपए देने से इनकार कर दिया तो उसने अपने एक साथी व निजी अस्पताल में गार्ड का काम करने वाले राकेश कुमार के साथ मिलकर उसे उठाकर ले गया। यह सब कुछ देख रहे एक व्यक्ति ने पुलिस को कॉल कर दुकानदार का अपहरण होने की खबर दी। बाद में हरकत में आई गर्दनीबाग थाने की पुलिस ने उसके भागने की दिशा में पीछा किया। पुलिस ने सिपाही और अस्पताल के गार्ड को गिरफ्तार कर लिया और उसके पास से दुकानदार को बरामद कर लिया। सिपाही के पास से दुकानदार के 1540 रुपए, चार मोबाइल और एक बाइक जब्त की गई है। अगली खबर है बिहार से, जहां बिहार की राजधानी पटना में 23 और 25 अगस्त तक धारा 144 लागू कर दी गई है। शहर के डाक बंगला चौहारा चौराहा, गांधी मैदान, बेली रोड और बोरिंग रोड इलाके में तीन दिनों तक धरना प्रदर्शन पर रोक रहेगी। गर्दनी बाग को छोड़कर किसी भी शहरी इलाके में धरना प्रदर्शन की अनुमति नहीं दी जाएगी। सोमवार को शिक्षक भर्ती को लेकर हुए हंगामे के बाद प्रशासन ने यह फैसला लिया है। पटना डीएम चंद्रशेखर सिंह ने कहा कि शिक्षा अभ्यर्थियों पर सोमवार को हुए लाठीचार्ज के मामले में जांच की जा रही है। इस संबंध में कमेटी गठन कर जांच शुरू कर दी गई है। जांच रिपोर्ट आने के बाद दोषियों के खिलाफ उचित कार्रवाई की जाएगी। अभ्यर्थियों से अपील है कि वे उचित फोरम में अपनी बात रखें, साथ ही धरना प्रदर्शन के लिए पहले से तय जगह पर ही प्रोटेस्ट करें। डीएम ने कहा कि 25 अगस्त तक गर्दनीबाग के अलावा पटना सदर अनुमंडल के किसी भी इलाके में धरना प्रदर्शन या जुलूस की अनुमति नहीं है। बिहार के विभिन्न जिलों से शिक्षक भर्ती के अभ्यर्थी सोमवार को राजधानी पटना पहुंचे और नियुक्ति की मांग को लेकर डाक बंगला चौराहे पर प्रदर्शन किया। पुलिस ने उन्हें हटाने की कोशिश भी की, लेकिन वे नहीं माने। इस दौरान भारी हंगामा हो गया और पुलिस ने उन्हें काबू में करने के लिए लाठियां बरसाई। लाठी चार्ज में कई लोग छात्र घायल हो गए।